राधे राधे आप सभी को गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का इस क्लास में। तो आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास बच्चन सिंह का हम लोग स्टार्ट किए हैं और उस पर ये दूसरी क्लास है। आ, पहली क्लास में हमने भूमिका देखी है, आप सभी ने देखा होगा, और इस क्लास में अब हम देखेंगे पहला चैप्टर इसका है पुनर्जागरण काल। तो हम देखेंगे इसे और इसकी समय सीमा यहाँ बताई गई है अट्ठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ ईस्वी। तो ध्यान देना है आपको पुनर्जागरण काल की समय सीमा। और इसके बाद आता है आपका अध्याय एक है बदलाव की स्थितियाँ। हाँ, तो बदलाव की स्थितियाँ हम देखेंगे कि उस समय बदलाव के लिए क्या क्या स्थितियाँ थी, आ, क्यों बदलाव हुआ, क्या क्या बदलाव हुए। तो लिखे हैं, कोई भी बदलाव यूं ही नहीं होता, बल्कि उसके कुछ कारण होते हैं। दो संस्कृतियों का अंतरावलंबन परिवर्तन के लिए उतना कारगर नहीं होता जितना समाज के बुनियादी ढांचे को बदलने वाले आर्थिक कारण। मुख्य कारण आर्थिक ही होता है, सांस्कृतिक कारण तो गौण है। यह बात दूसरी है कि कभी सांस्कृतिक कारण भी प्रधान हो उठता है, पर इन दोनों को ले आने का दायित्व जाने अनजाने अंग्रेजों को ही है। तो जाने अनजाने से मुझे संस्मरण याद आ गया, विष्णु प्रभाकर का संस्मरण है जाने अनजाने। तो कह रहे हैं बच्चन सिंह की आ, पर इन दोनों को जो सांस्कृतिक कारण है, आर्थिक कारण है, दोनों को लाने का दायित्व जाने अनजाने अंग्रेजों का ही है। अतः आधुनिक काल की परिवर्तमान प्रक्रिया को समझने के लिए उन समस्त कारणों का विवेचन आवश्यक है जो अंग्रेजी साम्राज्यवाद के फलस्वरूप प्रादुर्भूत हुई। राजनीतिक स्थिति देखते हैं कि राजनीतिक स्थिति उस समय क्या थी, क्योंकि हाल ही में देश अभी आज़ाद हुआ था। सन अठारह सौ सत्तावन से हिंदी साहित्य का आधुनिक काल शुरुआत होता है। हिंदी साहित्य की आधुनिक काल की शुरुआत कब से होती है? अठारह सौ सत्तावन से। पर भारतवर्ष की आधुनिक बनने की प्रक्रिया शुरुआत एक शताब्दी पूर्व उसी समय से सन सत्रह सौ सत्तावन से ही हो जाती है, जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने नवाब सिराजुद्दौला को प्लासी की लड़ाई में हराया था। बता रहे हैं कि हिंदी साहित्य में आधुनिक काल का आरंभ तो अठारह सौ सत्तावन से होता है, लेकिन भारतवर्ष के आधुनिक बनने की प्रक्रिया तभी शुरू हो जाती है जब ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में आगमन होता है और सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला को हराती है वो।
सिराजुद्दौला की हार के बाद संपूर्ण बंगाल पे अंग्रेजों का अधिकार हो गया। सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर की लड़ाई में मुगल सम्राट शाह आलम भी पराजित हुए। सन सत्रह सौ पैंसठ में कड़ा के युद्ध में उसकी रही शक्ति भी समाप्त हो गई। सम्राट ने अब बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी अंग्रेजों को बख्श दी। संपूर्ण देश पर अपना आधिपत्य जमाने के लिए अंग्रेजों को दो और शक्तियों को पराजित करना शेष था। वे शक्तियां थी मराठे और सिख। सिख तो पंजाब की सीमा में थे, परंतु मराठों का प्रभाव बहुत व्यापक था। पारस्परिक फूट और संघर्ष के कारण अस्सी अठारह सौ तीन और लासवारी अठारह सौ तीन के युद्ध में मराठे विजित हो गए और उनकी संघ शक्ति समाप्त हो गई। सन अठारह सौ सैंतालीस में अठारह सौ सैंतालीस नहीं उनचास में सिखों को पराजित करने के बाद संपूर्ण देश अंग्रेजों के अधीन हो गया। अठारह सौ छप्पन में अवध भी अंग्रेज राज्य में सम्मिलित कर लिया गया। अपनी इस विजय के कारण अंग्रेजों का मदोन्मत्त हो जाना स्वाभाविक था। उनकी नीतियों से असंतुष्ट देसी राजाओं, सिपाहियों, किसानों ने एकजुट होकर सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में व्यापक स्तर पर देश विद्रोह किया। अठारह सौ सत्तावन में हिंदी में आधुनिक काल आता है, अठारह सौ सत्तावन में क्रांति भी हुई थी, ये भी ध्यान देना है। तो दोनों का कुछ आपस में संबंध होगा। सन अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष के फलस्वरूप ईस्ट इंडिया कंपनी समाप्त कर दी गई और भारतवर्ष ब्रिटिश साम्राज्य का उपनिवेश बन गया। अंग्रेजों ने अपनी आर्थिक, शैक्षणिक तथा प्रशासनिक नीतियों में परिवर्तन किया। इस देश के लोग भी नए संदर्भ में कुछ नया सोचने और करने के लिए बाध्य हुए। ठीक, तो शुरुआत में मैंने एक जगह कुछ लग रहा है मिस्टेक बोल दिया है। क्या बोला मैंने? मैंने बोल दिया कि आधुनिक काल की जब से शुरुआत हुई भारत भी उसी समय आज़ाद हुआ था। नहीं, आधुनिक काल की तो शुरुआत अठारह सौ सत्तावन में हुई थी, मैं उन्नीस सौ सत्तावन समझ ली थी, मतलब मेरे दिमाग में चलने लगा था, लेकिन नहीं। और भारत तो उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ और आधुनिक काल की शुरुआत हुई अठारह सौ सत्तावन में। साहित्य मनुष्य के बृहत्तर सुख दुख के साथ पहली बार जुड़ा। यह भारतेंदु के समय में हुआ, वह भी गद्य के माध्यम से। आधुनिक जीवन चेतना की चिंगारियां गद्य में दिखाई पड़ी, पद्य में नहीं। नया युग अपनी अभिव्यक्ति के लिए नई भाषा की खोज कर रहा था।
ब्रजभाषा इसके लिए उपयुक्त नहीं थी, इसलिए आधुनिक काल में ब्रजभाषा काव्य के माध्यम से पुरानी संवेदनाएं ही अभिव्यक्ति पाती रही। वह अपने संस्कारों में जड़ हो चुकी थी। उसके लिए पुरातनता का केचुल छोड़ पाना संभव नहीं था। खड़ी बोली का गद्य आधुनिक चेतना के फलस्वरूप ही अभिव्यक्ति का नया माध्यम बना। फिर है नया आर्थिक ढांचा, नए संबंध। साहित्य का इतिहास बदलती हुई अभिरुचियों और संवेदनाओं का इतिहास है। अभिरुचियों और संवेदनाओं के बदलाव का सीधा संबंध आर्थिक और चिंतनात्मक परिवर्तन से है। कुछ लोगों की दृष्टि में आर्थिक परिवर्तनों के साथ साहित्यिक परिवर्तनों का तालमेल बैठा देना ही साहित्य का इतिहास होता है। कुछ लोग संस्कृति के धरातल पर ही अभिरुचियों का विकास क्रम निर्धारित करते हैं। वस्तुतः आर्थिक और सांस्कृतिक परिवर्तनों में पेचीदा संबंध है। स्थूल रूप से दोनों में कारण कार्य का संबंध स्थापित करके सरलीकरण नहीं किया जा सकता। अतः साहित्य इतिहास के संदर्भ में दोनों के संबंधों और देन का विवेचन अतिरिक्त अवधानता की अपेक्षा रखता है। आधुनिक काल के पूर्व भारतीय गांवों का आर्थिक ढांचा प्रायः अपरिवर्तनशील और स्थिर रहा है। गांव अपने आप में स्वतः पूर्ण आर्थिक इकाई थे। इनकी अपरिवर्तनशीलता को लक्ष्य करते हुए सर चार्ल्स मेटकॉफ ने लिखा है कि गांव छोटे छोटे गणतंत्र थे। उनकी अपनी आवश्यकताएं गांव में ही पूरी हो जाती थी। बाहरी दुनिया से उनका कोई संबंध नहीं था। एक के बाद दूसरा राजवंश आया, एक के बाद दूसरा उलटफेर हुआ। हिंदू, पठान, मुगल, सिख, मराठों के राज्य बने और बिगड़े, पर गांव वैसे के वैसे ही बने रहे। गांव की जमीन पे सबका समान अधिकार था। किसान खेती करता था, लुहार, बढ़ई, कुमार, नाई, धोबी, गौड़, तेली आदि गांव की अन्य आवश्यकताएं पूरी करते थे। पेशा जाति के अनुसार निश्चित होता था। एक जाति का व्यक्ति दूसरी जाति का पेशा नहीं करता था, क्योंकि इसके लिए वह स्वतंत्र नहीं था। नगर और गांव अपनी अपनी इकाइयों में पूर्ण और एक दूसरे से असंबद्ध थे। नगर तीन तरह के थे: राजनीतिक महत्व के नगर, धार्मिक नगर और व्यापारिक नगर।
नगरों में मूल्यवान वस्तुओं का निर्माण होता था। रत्न जटित आभूषणों, बारीक सूती रेशमी वस्त्रों, हाथी दांत की मीनाकारी, वस्त्रों की रंगाई आदि के लिए इस देश की अंतर्राष्ट्रीय ख्याति थी, पर इन वस्तुओं की खपत धनी वर्ग में होती थी, विशेष रूप से राजाओं, महाराजाओं, सामंतों, श्रेणियों आदि में। नगरों का उद्योग सामान्य वस्तुओं का निर्माण नहीं करता था। गांव का घरेलू उद्योग अलग था और नगरों का अलग, दोनों की अलग अलग इकाइयाँ थी। अंग्रेज व्यापारियों ने इस देश को अपना बाजार बनाने के लिए यहाँ के बारीक धंधों को बहुत कुछ नष्ट कर दिया। जो कुछ बाकी बचे थे वे नई सामाजिक व्यवस्था के कारण नष्ट हो गए। अंग्रेजी राज्य की स्थापना के साथ साथ इस देश की सामाजिक संगठना में विघटन और परिवर्तन आरंभ हो जाता है। यूँ तो अंग्रेजों की विजय की जिम्मेदारी यहाँ की स्थिर आर्थिक व्यवस्था पर ही नहीं है। अनेक जातियों उपजातियों में विभक्त देश में पारस्परिक एकता का सर्वथा अभाव रहा है। विदेशी मुसलमानों की विजय का कारण भी यही था और अंग्रेजों की विजय का भी। आज भी जब एक सीमा तक देश का आधुनिकीकरण हो गया है, जाति के आधार पर चुनाव जीते जाते हैं, नियुक्तियां होती हैं, पुरातन आर्थिक व्यवस्था के छिन्न भिन्न होने पर भी जाति प्रथा शिथिल तो हुई पर मिट नहीं सकी। आधुनिक साहित्य में भी इस प्रथा पर करारी चोट की गई, पर वह किताबी बनकर रह गई। आर्थिक ढांचे के परिवर्तन के साथ अधिरचना के ढांचे को भी अन्य स्तर पर मूलतः बदलने की जरूरत बनी हुई है। जो आर्थिक परिवर्तन अंग्रेजों द्वारा ले आया गया वह मुसलमान आक्रमणकारियों द्वारा संभव नहीं था। इनके आगमन से सामाजिक रीति नीतियों में कहीं संकोच और कहीं विस्तार दिखाई पड़ा। मुसलमान यायावर थे और सामाजिक विकास की दृष्टि से वे पिछड़े हुए थे। उनकी स्थिति पूर्व सामंतीय थी, इसलिए वे विजयी होकर भी यहाँ की उच्चतर सभ्यता से अंशतः विजित हो गए। मुगलों के ज़माने में आर्थिक सामाजिक ढांचे में स्थिरता आई, किंतु वे भी समाज के ढांचे में कोई बुनियादी फर्क नहीं ले आ सके।
आर्थिक इकाइयों में यथास्थिति बनी रही। अंग्रेज सामंतीय व्यवस्था से आगे बढ़ के पूंजीवादी व्यवस्था अपना चुके थे। सामाजिक विकास की दृष्टि से वे यहाँ के लोगों को वे यहाँ के लोगों से एक मंजिल आगे थे। इसलिए आर्थिक व्यवस्था को तोड़ने और परिवर्तन करने में उन्हें सफलता प्राप्त हुई। अंग्रेजों ने गांव की आर्थिक व्यवस्था में जो रद्दोबदल किया उसे उनकी कृपा नहीं कहा जा सकता। इसमें उनका अपना स्वार्थ निहित था। गांव की जमीन का बंदोबस्त करने के कारण उन्हें थोड़ों लोगों से ही मालगुजारी मिल जाती थी। जमींदारों और बड़े बड़े जोतेदारों का एक ऐसा तबका खड़ा हुआ जो अंग्रेजों की आखिरी विदाई के समय तक उनकी सहायता करता रहा। अंग्रेजों ने इस देश को लूटा, इसका व्यापार नष्ट किया। भारतेंदु ने कविवचन सुधा में मार्च 1874 में लिखा है, ये आपको ध्यान देना है, कविवचन सुधा में भारतेंदु ने क्या लिखा है कि सरकारी पक्ष का कहना है कि हिंदुस्तान में पहले सब लोग लड़ते भिड़ते थे और आपस में गमनागमन ना हो सकता था, यह सब सरकार की कृपा से हुआ। पर हिंदुस्तानियों का कहना है कि उद्योग और व्यापार बाकी न रहा, रेल आदि से भी द्रव्य के बढ़ने की आशा नहीं है। रेलवे कंपनी वालों ने जो द्रव्य व्यय किया है उसका ब्याज सरकार को देना पड़ता है और लेने वाले बहुधा विलायत के लोग हैं। कुल मिला के 26 करोड़ रुपया बाहर जाता है। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सन सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल, बिहार और उड़ीसा में जमींदारी प्रथा लागू की। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस अंग्रेज शासक थे और इनका मकबरा हमारे यहाँ है। लॉर्ड कॉर्नवालिस बहुत फेमस है, गाजीपुर में है। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस इन्होंने ही बंगाल, बिहार और उड़ीसा में जमींदारी प्रथा लागू की। बाद में बम्बई, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में कुछ इलाकों में भी यही व्यवस्था जारी की गई। सन 1820 में सर थॉमस मुनरो ने इस्तिमरारी बंदोबस्त लागू करके जमीन को व्यक्तिगत संपत्ति के रूप में बदल दिया। जमींदार और जोतदार दोनों ही जमीन का क्रय विक्रय कर सकते थे। इसके पहले जमीन को ना खरीदा जा सकता था और ना बेचा जा सकता था, क्योंकि उस पर व्यक्ति का स्वामित्व नहीं था।
खेत के व्यक्तिगत संपत्ति हो जाने पर भी खेती को व्यावसायिक हो जाना स्वाभाविक था। पहले कृषि का उत्पादन गांव में ही रह जाता था, किंतु अब बाजारों में जाने लगा। यातायात की सुविधा बढ़ने पे उत्पादन की किस्म पे भी प्रभाव पड़ा। खेतों में उन वस्तुओं का उत्पादन अधिक किया जाने लगा जो व्यवसाय की दृष्टि से अधिक लाभप्रद थी। रुपए के चलन से भी व्यावसायिकता में अभिवृद्धि हुई, पर किसानों की स्थिति अच्छी नहीं हो सकी। उन्हें एक ओर सरकारी मालगुजारी अदा करने की परेशानी रहती थी, दूसरी ओर महाजन की ऋण अदायगी की। वह बेचारा इन दो पार्टों के बीच पिस रहा था। समय समय पे अंग्रेज मालगुजारी की दर बढ़ा दिया करते थे। फलस्वरूप किसान महाजनों के चंगुल में बुरी तरह फंस जाता था। महाजनी सभ्यता का जाल फैलाने का श्रेय अंग्रेजों को ही है। आए दिन अकाल भी पड़ते रहते थे। अकाल पीड़ितों की रक्षा करने में अंग्रेज अधिकारी असमर्थ थे। अकाल की ज्वाला में हजारों लोग भस्मीभूत हो जाया करते थे। कर के भारी बोझ और अकाल महामारी आदि की भयंकरता का प्रचुर उल्लेख भारतेंदु तथा उनके मंडल द्वारा लिखे गए साहित्य में मिलेगा। जब भूमि व्यक्तिगत संपत्ति हो गई और उत्पादन के वितरण का ढंग बदल गया तो पुराने सामाजिक संबंधों के स्थान पे नए सामाजिक संबंध बनने लगे। सामूहिक खेती के नष्ट होने के कारण संबंधों की रागात्मकता टूटने लगी। व्यक्ति के अपने अपने स्वार्थ हो गए, इसलिए अर्थ पे टिका हुआ स्वार्थ आत्मपरक हो गया। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में घटिया स्वार्थ का जन्म होता है और यांत्रिकता के कारण जो पूंजीवाद का अगला चरण है, अकेलेपन या एलियनेशन का। पहले सरल ग्राम व्यवस्था में पारस्परिक झगड़ों का निपटारा पंचायतों में हो जाता था, किंतु नई अर्थव्यवस्था के कारण पारस्परिक संबंध जटिल हो गए। अब पंचायतों द्वारा उनका फैसला नहीं हो सकता था। ऐसी स्थिति में नई संस्थाओं का जन्म हुआ और पंचायतों के साथ कचहरियों को स्थापित किया गया। पुरानी व्यवस्था में भी अलगाव था, किंतु वह अलगाव एक प्रकार का था और नई व्यवस्था में जो अलगाव आया वह दूसरी प्रकार का था। पहले एक गांव दूसरे गांव से और गांव शहर से अलग थे। साहित्य संस्कृति पे नागरिक संस्कृति की गहरी छाप थी। सबको एक सूत्रता प्रदान करने वाला तत्व धर्म था। यही कारण था कि भक्तिकालीन काव्य नगर और गांव को समान रूप से प्रभावित कर सका। रीतिकालीन काव्य में गांव को नफरत की निगाह से देखा गया है। इसे प्रमाणित करने के लिए बिहारी के दोहे उद्धृत किए जा सकते हैं। आधुनिक काल में गांव की ओर साहित्यकारों की दृष्टि अवश्य गई, पर तब तक किन्हीं अंशों में गांव बदल चुके थे। अंग्रेजों की नई व्यवस्था से जनता को घोर संकट का सामना करना पड़ा। खेत अनेकानेक टुकड़ों में बट गए। किसान और सरकार के बीच बहुत से मध्यस्थ हो गए। पैदावार घटती गई। ग्रामीण उद्योग धंधों के नष्ट होने पे अधिक से अधिक लोग खेती पे आश्रित हो गए। शहरी उद्योग भी अंग्रेजों की कृपा से कालकौलित हो गए। पुरानी अर्थव्यवस्था के स्थान पर जिस नई अर्थव्यवस्था को लागू किया गया, उससे अनजाने ही ऐतिहासिक विकास की अनिवार्य प्रक्रिया के फलस्वरूप भारतीय समाज विकास की ओर अग्रसर हुआ। गांव की जड़ता टूटी। गांव और शहर एक दूसरे से संपर्क में आने के लिए बाध्य हुए। एक घेरे में बंधी हुई अर्थव्यवस्था राष्ट्रोन्मुख हो चली। जो देश केवल धार्मिक एकता में बंधा हुआ था, वह राष्ट्रीय एकता के प्रति भी जागरूक होने लगा। जाति प्रथा को भी एक धक्का लगा। जाति आर्थिक वर्गों में बदलने लगी, किंतु जाति प्रथा की जड़ता को तोड़ा नहीं जा सका। आर्थिक वर्गों का उदय तो हुआ, पर जातीय उच्चता की भावना विलीन नहीं हो सकी। अंग्रेजों ने जाने अनजाने जो सुविधाएं दी, उनका उपयोग उच्च जाति के लोगों ने ही किया। अंग्रेजों के जमाने में शासन में उन्हीं का प्राधान्य था। राष्ट्रीय आंदोलन भी उन्हीं के हाथ में था। आज के राजनीतिक दलों के सूत्रधार भी वे ही हैं। साहित्य और कला पर भी इन्हीं का आधिपत्य था। इसलिए आज एक होकर भी हम अनेक हैं।
और अंग्रेजों ने इसी भेदभाव का लाभ उठाया। अंग्रेजों ने यही तो किया था, फूट डालो और राज करो की नीति अपनाई थी। और यहाँ भेदभाव पहले से ही किसी को लाना ही नहीं है, थोड़ा सा बस लोगों को चढ़ा देना है। भेदभाव की यहाँ कमी नहीं है, धर्म के आधार पे, जाति के आधार पे, गरीबी अमीरी के आधार पे भेदभाव की कमी है नहीं। कोई बाबा चढ़ा दे, कोई मुल्ला चढ़ा दे, कोई भी चढ़ा दे, चढ़ जाएंगे लोग यहाँ के। तो यहाँ के लोगों को भड़काना आसान था और अंग्रेजों ने इसी का फ़ायदा उठाया, लोगों को भड़काया, अपने पक्ष में किया, कुछ लोगों का बंटवारा किया, बताया कि तुम्हारे साथ गलत हो रहा है, हम तुमको फ़ायदा देंगे। ठीक, तो यही सब नीति अपनाते थे वो। तो फिर कहाँ थे हम? हम्म, हाँ, अर्थव्यवस्था लागू किया गया, उससे जाने अनजाने ऐतिहासिक प्रक्रिया विकास की अनिवार्य प्रक्रिया के फलस्वरूप भारतीय समाज विकास की ओर अग्रसर हुआ। गांव की चढ़ता टूटी, गांव और शहर, नहीं ये तो हम लोग पढ़ लिए थे। हाँ, यहाँ पे थे कि अंग्रेजों ने भेदभाव का लाभ उठाया और नए नए आर्थिक वर्गों का जन्म हुआ। उच्च वर्ग और श्रमिक के अतिरिक्त एक नए मध्य वर्ग का उदय हुआ। आधुनिक काल में उस वर्ग की भूमिका ही सबसे अधिक क्रांतिकारी कही जाएगी। इस वर्ग के उदय का एक कारण और था, नई शिक्षा। तो शिक्षा का पश्चिमीकरण कैसे हुआ हम ये देखेंगे। अंग्रेजी राज्य की स्थापना और आर्थिक परिवर्तनों के संदर्भ में जीवन की नई समस्याएं पैदा हुई। इन समस्याओं से जूझने के लिए नए दृष्टिकोणों की आवश्यकता पड़ी। कहना न होगा कि नई शिक्षा प्रणाली द्वारा जो ज्ञान विज्ञान उपलब्ध हुआ उससे बहुत सहायता मिली। पंद्रहवीं शताब्दी के अंत में इस देश को जिस पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान के संपर्क में आना पड़ा वह भारत के ज्ञान विज्ञान से प्रकृति में ही भिन्न था। भारतीय ज्ञान गतानुगतिक और परंपराभुक्त हो चला था। पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान नए जीवन संदर्भों की ताजगी लिए हुए था। भारतीय ज्ञान विज्ञान का लक्ष्य आध्यात्मिक और पारलौकिक था, तो पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान का लक्ष्य भौतिक और इहलौकिक। इस देश की विद्या वर्ग या जाति विशेष तक सीमित थी, पर पाश्चात्य विद्या सर्वसुलभ थी। फिर भी ज्ञान विज्ञान के अनेक क्षेत्रों में इस देश ने अभूतपूर्व प्रगति की थी। दर्शन, ज्योतिष, गणित, औषधि विज्ञान, धर्मशास्त्र, काव्यशास्त्र, Vyakaran आदि में इसकी जोड़ का कोई अन्य देश नहीं था।
पर अब उन्हीं को दोहराया जा रहा था। नई उद्भावनाओं का मार्ग अवरुद्ध हो चला था। वेदादि की आप्तता, वर्णाश्रम धर्म की श्रेष्ठता, इहलौकिकता के प्रति अनासक्ति भाव यथास्थिति बनाए रखने के पक्षधर थे। नई परिस्थितियों में उनकी उपयोगिता के आगे प्रश्न चिन्ह लग गया था। मुसलमानों में भी उसी प्रकार की गतानुगतिकता घर कर गई थी। मैकाले ने दोनों की शिक्षा पद्धतियों पर टिप्पणी करते हुए लिखा है, हिंदुओं और मुसलमानों की शिक्षा पद्धतियों में बहुत कुछ समानता थी। वे उस भाषा में शिक्षा देते थे जो जनता की भाषा नहीं थी। उनकी शिक्षा का मूल स्रोत धर्म था और उसकी आप्तता अपरिवर्तनीय थी। वे नए अभिनिवेश और परिवर्तन के विरुद्ध थे। इस प्रकार की शिक्षा पद्धति अपने धर्म के प्रति प्रति कट्टरता की भावना ही पैदा कर सकती थी। इनके द्वारा स्वतंत्र व्यक्तित्व और विवेक सम्मत वैज्ञानिक दृष्टिकोण का निर्माण संभव नहीं था। आधुनिक शिक्षा पद्धति का समारंभ एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटना है। आधुनिक होने की दिशा में यह एक गत्यात्मक प्रयत्न माना जाएगा। आधुनिक शिक्षा प्रणाली के प्रसार में मुख्यतः तीन शक्तियों का योगदान है। पहला ईसाई मिशन, दूसरा अंग्रेज सरकार और तीसरा व्यक्तिगत प्रयास। ब्रिटिश राज्य की स्थापना के पूर्व ईसाई मिशन दक्षिण भारत में धर्म प्रचार के कार्य में लगे हुए थे। नई शिक्षा से उनका कोई संबंध नहीं था। प्लासी युद्ध के बाद सन सत्रह सौ अंठावन में डेनिश मिशन कलकत्ता आया, परंतु इसका क्रियाकलाप भी सीमित रहा। अठारह सौ तिरानवे में मिशनरियों का दूसरा महत्वपूर्ण दल कलकत्ते पहुंचा। कैरे और उनके दो सहयोगियों ने जो उस मिशन से संबद्ध थे, नए बंगाल के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। बंगला गद्य की नींव डालने वाले लोगों में कैरे भी हैं। सन 1813 में कंपनी ने एक नया चार्टर स्वीकृत किया। इसके अनुसार शिक्षा आदि उपयोगी काम के लिए अनुदान देने की व्यवस्था की गई। इस चार्टर के बाद आने वाले मिशनरियों ने अलेक्जेंडर डफ का कार्य सर्वाधिक उल्लेखनीय है। कंपनी के अधिकारियों का डफ का विशेष प्रभाव था।
डफ धर्म प्रचार का कार्य अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार द्वारा करना चाहता था। डफ को धर्म प्रचार के कार्य में तो सफलता प्राय नहीं मिली, पर इसी बहाने अंग्रेजी शिक्षा देने वाले बहुत से स्कूल कॉलेज खुल गए। ईसाई मिशनरियों ने जो कुछ कार्य किया उसके पीछे न तो कोई आध्यात्मिक प्रेरणा थी, न अनुग्रह की भावना। वे ईसाई धर्म प्रचार में लगे हुए थे। अपने धर्म के प्रचारार्थ उन्होंने हिंदुओं और मुसलमानों के धर्मों पे निसंकोच आक्रमण किया, उनकी निंदा की। प्रत्येक मिशन स्कूल में ईसाई धर्म की शिक्षा अनिवार्य थी। उनका विश्वास था कि प्रत्येक अध्यापक विज्ञान और गणित पढ़ाते हुए प्रकारांतर से भारतीय धर्मों को तोड़ने में मदद करता है। पर आंकड़ों से जाहिर है कि बहुत कम लोग ईसाई धर्म की श्रेष्ठता से प्रभावित होकर उसमें दीक्षित हुए। फिर दिया है कि जिन लोगों ने उस धर्म को स्वीकार किया उन लोगों को प्रेरणा देने वाली वस्तु धर्म की श्रेष्ठता नहीं, अर्थ की श्रेष्ठता थी। फिर भी मिशनरियों के अपने काम ने भी भारतीय आर्य भाषाओं को गद्य शैली दी। भारतीय भाषाओं हिंदी, बंगला, मराठी, गुजराती आदि की गद्य शैली अत्यंत आरंभिक स्थिति में थी। जनता में धर्म के प्रचारार्थ मिशनरियों को उसकी जरूरत महसूस हुई। Carey, Brown, Newlin, Skinner, Bailey आदि ने भारतीय भाषाओं में बाइबिल का अनुवाद किया। तो ये जीके में प्रश्न बनता है कि बाइबिल का अनुवाद भारतीय भाषा में किसने किया? कैरे ने किया था। स्कूलों में पढ़ाने के लिए उन्हें पाठ्य पुस्तकें भी लिखनी पड़ी। भारतीय धर्म पुराण आदि को भी उन्होंने विवरणात्मक गद्य में प्रस्तुत किया और स्त्री शिक्षा के प्रसार में भी उनका महत्वपूर्ण योग है। अब है सरकारी प्रयास कि सरकारी प्रयास क्या किया गया शिक्षा के लिए, आधुनिक काल के विकास के लिए। तो अपनी विकृतियों के बावजूद मिशनरियों ने लोगों को अंग्रेजी शिक्षा की ओर आकृष्ट किया। कई दृष्टियों से इसकी उपयोगिता सिद्ध हो रही थी। इस भाषा के माध्यम से अंग्रेज व्यापारियों से विचार विनिमय में सुविधा होती थी। अंग्रेजी जानने वाले लोगों को विदेशी फर्मों और कंपनी के प्रशासन में नौकरी पाना सरल था।
सत्रह सौ पैंसठ से 1813 ईस्वी तक ईस्ट इंडिया कंपनी ने शिक्षा के क्षेत्र में कुछ भी नहीं किया, किंतु वॉरेन हेस्टिंग्स को मुसलमानों के तुष्टिकरण के लिए कोलकाता मदरसा 1780 खोलना पड़ा। इसी प्रकार बनारस के रेजिडेंट ने सन सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस संस्कृत कॉलेज की नींव डाली। कलकत्ते का फोर्ट विलियम कॉलेज 1801 में मुख्यतः कंपनी के सिविल सर्वेंट्स को अंग्रेजी शिक्षा देने के लिए खोला गया। तो देखिए, ये पूछता है जो फोर्ट विलियम कॉलेज है उसका मुख्य उद्देश्य क्या था, वो क्यों शुरू में खोला गया था पहले? तो उसका मुख्य उद्देश्य था जो कंपनी के सिविल सर्वेंट थे उनको अंग्रेजी की शिक्षा देने के लिए, क्योंकि अंग्रेज भारत के लोगों को भी तो नौकर रखते थे, काम पे रखते थे, उनको अंग्रेजी नहीं आती थी तो अंग्रेजों को समस्या होती थी, तो उनको सिखाना था ताकि अंग्रेजों को अपने काम में सुविधा हो। तो अपने स्वार्थ के लिए उन्होंने हमारा भी, आप जानबूझ के फ़ायदा नहीं कि चलो भारतीयों को अंग्रेजी सिखा देते हैं इनका फ़ायदा होगा, ऐसा नहीं। वो क्या किया, अपने फ़ायदा के लिए सिखाए तो उसमें हमारा भी भला हो गया। <laughs> ठीक, तो इसी बहाने हम भी विकास की ओर प्रगति किए। आ, कुछ भारत के लोगों ने अंग्रेजी भी सीखा, उस कॉलेज में जाके दाखिले हुए जो नौकरी करते थे अंग्रेज़ों के अंडर में। किंतु यहाँ के अध्यापकों से देसी भाषा में पाठ्य पुस्तकें, कोश और व्याकरण तैयार करने का काम भी लिया गया। इस कॉलेज की मुख्य देन यह है कि इसके द्वारा भारतीय भाषाओं में गद्य लेखन को प्रोत्साहन मिला। कोलकाता मदरसा और बनारस संस्कृत कॉलेज की स्थापना से अंग्रेज विद्वान प्राच्य भाषा में अभिरुचि लेने लगे। विलियम जोन्स ने संस्कृत के लिए बहुत कुछ किया, पर संस्कृत और अरबी फारसी की शिक्षा का रोजी रोटी से कोई संबंध नहीं रह गया था, इसीलिए प्रगतिशील विचारक इसके पक्ष में नहीं थे। किंतु युद्धों में उलझे रहने के कारण 1823 तक कंपनी इस दिशा में कुछ नहीं कर सकी। सन 1823 में कंपनी ने कलकत्ते में एक लोक शिक्षा समिति संगठित की। लोक शिक्षा के संबंध में इस समिति का सुझाव देना था। इस समिति में दो विचारधाराओं के लोग थे, एच एच विल्सन और एच टी प्रिंसेप। प्राच्य भाषाओं के समर्थक थे। इन्होंने कलकत्ते के मदरसे और बनारस के संस्कृत कॉलेज का पुनर्गठन किया। 1824 में कलकत्ता एजुकेशन प्रेस की स्थापना हुई। इस प्रेस से संस्कृत और अरबी की पुस्तकें छपने लगी। पर बेंथम के शिष्य जेम्स मिल के निर्देशन में काम करने वाले डायरेक्टर, कोर्ट के लोग और ईसाई मिशनरियों में बिशप हर्बर और अलेक्जेंडर डफ जैसे व्यक्ति थे।
राजा राम मोहन राय ने लॉर्ड एमहर्स्ट को पत्र लिखते हुए कोलकाता संस्कृत कॉलेज की स्थापना का विरोध किया। उन्होंने लिखा कि Vyakaran की बारीकियों और वेदांत मीमांसा न्याय को कंठस्थ करने में नवयुवकों के एक दर्जन वर्ष नष्ट करना अच्छा नहीं है। इससे वे समाज के अच्छे सदस्य नहीं बन सकते। इन विषयों के स्थान पे उन्हें प्राकृतिक विज्ञान, रसायन शास्त्र, गणित आदि की उपयोगी शिक्षा देनी चाहिए। सन 1834 में जब मैकाले भारत पहुंचा तो प्राच्य शिक्षा विरोधियों को काफ़ी बल मिला। मैकाले संस्कृत कॉलेज और अरबी फारसी मदरसों के विरुद्ध था। आ, उसका सुझाव था कि इनको बंद कर दिया जाए। अंग्रेजी भाषा की प्रशंसा में उसने लिखा है, किसने? मैकाले ने लिखा है कि हमारी भाषा पश्चिमी भाषाओं में सर्वोत्तम है। जिसे इस भाषा का ज्ञान प्राप्त है उसे संसार के अपार ज्ञान भंडार की उपलब्धि हो सकती है। बहुत कुछ संभावना है कि यह पूर्व के समुद्रों की वाणिज्य भाषा बन जाए। लॉर्ड बेंटिक ने मैकाले का प्रतिवेदन स्वीकार कर लिया। संस्कृत और अरबी फारसी को दिए जाने वाले अनुदान तो बंद नहीं किए गए, पर प्राच्य विद्या के विद्यार्थियों को जो छात्रवृत्ति मिलती थी वह समाप्त कर दी गई और संस्कृत, अरबी, फारसी की पुस्तकों का छपना रोक दिया गया। ऑकलैंड को यह स्थिति स्वीकार न थी। उसने संस्कृत, अरबी, फारसी पुस्तकों का छपना जारी कर दिया, पर बेंटिक की पाश्चात्य शिक्षा की संस्तुति उसे ज्यों की तो मान्य थी। इसी समय दो प्रश्न प्रमुख रूप से सामने आए, शिक्षा का माध्यम और जनता में शिक्षा का प्रचार प्रसार। ये दोनों प्रश्न देश की संस्कृति, राजनीति और समाज के साथ व्यापक रूप से जुड़े हुए थे। शिक्षा के माध्यम के संबंध में तीन विकल्प थे। पहला यह कि माध्यमिक और विश्वविद्यालय की शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी हो, दूसरा यह कि संस्कृत हो और तीसरा यह कि अरबी फारसी हो। नहीं, दूसरा था कि संस्कृत और अरबी फारसी हो तथा तीसरा यह था कि बोलचाल की भाषा बंगला, हिंदी, मराठी, गुजराती, उर्दू आदि हो। चार्ल्स ग्रांट पहले मत के समर्थक थे। मैकाले ने बोलचाल की भाषा को शिक्षा माध्यम के रूप में असमर्थ घोषित किया।
संस्कृत अरबी के विषय में उसने जो कुछ कहा उससे उसका ज्ञान प्रकट होता है। जो भी हो, अंग्रेजी भाषा शिक्षा माध्यम के रूप में स्वीकार कर ली गई। बोलचाल की भाषा को शिक्षा का माध्यम न स्वीकार करने का निर्णय अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण कहा जाएगा। अंग्रेजों में भी विल्सन और शेक्सपियर जैसे व्यक्तियों ने देसी भाषाओं की उपयोगिता का समर्थन किया। शिक्षा समिति के एक भारतीय सदस्य जगन्नाथ सेठ ने अठारह में अपने विचार प्रकट करते हुए जो कुछ लिखा है वह अनेक दृष्टियों से महत्वपूर्ण है। लिखे हैं कि यदि हमारा उद्देश्य भारतीय जनता का ज्ञानवर्धन और उनके मस्तिष्क का परिष्कार करना है तो हमें उनकी अपनी भाषा में शिक्षा देनी चाहिए। स्त्री शिक्षा के लिए और दूसरा उपाय कौन हो सकता है? मैं अंग्रेजी के अध्ययन को हतोत्साहित नहीं करना चाहता, किंतु मेरा दृढ़ विश्वास है कि यह शिक्षा भारतीय जनता के अभिगम के बाहर है। पर अंग्रेजी अधिकारियों पर इसका कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ा और अंग्रेजी भाषा उच्च शिक्षा का माध्यम स्वीकार कर ली गई। प्रायः दलील दी जाती है कि अंग्रेजी शिक्षा के फलस्वरूप देश में एकता की भावना पैदा हुई। जीवन की समस्याओं के संबंध में लोगों ने नए ढंग से सोचना आरंभ किया। राष्ट्रीय आकांक्षाओं को जागृत करने में इसे बहुत श्रेय दिया जाता है। प्रश्न यह है कि देसी भाषाओं के माध्यम से शिक्षा देने से क्या इन उद्देश्यों की पूर्ति न होती? वस्तुतः यदि अंग्रेज अधिकारियों ने देसी भाषा का माध्यम अपनाया होता तो राष्ट्रीयता की भावना और भी जल्द उत्पन्न होती। शिक्षा के इतना अधिक फैल जाने पर भी इस देश का आधुनिकीकरण नहीं हो पाया। अधिकांश लोग निरीक्षर और जाहिल हैं। आज भी जनता की जहालत का फायदा उठाकर कभी धर्म के नाम पे, कभी जाति के नाम पे पढ़े लिखे लोग अपना उल्लू सीधा कर रहे हैं। पर उस समय पर उस इस शिक्षा के माध्यम से जिस बौद्धिक मध्य वर्ग का उदय हुआ, उनके आदर्श ऊंचे थे। आगे चल के उन्होंने इसका उपयोग राष्ट्रीय सांस्कृतिक विचारों के प्रसार में किया।
सन अठारह सौ तिरपन में कंपनी की आज्ञा पत्र का नवीनीकरण होने वाला था। ब्रिटिश संसद ने भारत में स्थायी शिक्षा नीति निर्धारित करने के सिलसिले में एक संसदीय समिति बना दी। इसके फलस्वरूप सन अठारह सौ चौवन में वुड घोषणा पत्र प्रकाशित हुआ। कुछ लोगों का कहना है कि इस घोषणा पत्र को जॉन स्टुअर्ट मिल ने तैयार किया था। इसके अनुसार जनसमूह को शिक्षित करने का प्रयत्न प्रारंभ हुआ। विश्वविद्यालयों की स्थापना हुई और स्थापना हुई प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा को भी प्रोत्साहन मिला। प्रत्येक प्रांत में शिक्षा विभाग स्थापित किए गए, जिससे शिक्षा को एक सामान्य स्तर पर प्रतिष्ठित करने में सुविधा हुई। अब है उत्तर भारत में शिक्षा। हमने शिक्षा में सरकार का क्या महत्व था वो देखा। अब देखेंगे कि उत्तर भारत में शिक्षा की क्या स्थिति थी। बंगाल की तरह उत्तर भारत के लोग अंग्रेजी शिक्षा की ओर उन्मुख नहीं हुए। पश्चिमोत्तर प्रदेश और अवध, अवध जो आज का उत्तर प्रदेश है, बहुत बाद में अंग्रेजी राज्य में मिलाया गया। कोलकाता विदेशी व्यापारियों का केंद्र था। व्यावसायिक फर्मों और प्रशासनिक दफ्तरों में नौकरी पाने की वहाँ सुविधा थी। बंगाल के बाहर ये सुविधाएं उपलब्ध नहीं थी। ईसाई मिशनरियों के साथ संबंध होने के कारण लोग अंग्रेजी शिक्षा को शंका की दृष्टि से देखते थे। बिहार में इसके प्रति कोई उत्साह ही नहीं दिखाई पड़ा। बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर की एक विज्ञप्ति अठारह सौ अंठावन से पता चलता है कि पटना के स्कूलों के इंस्पेक्टर जनरल के कार्यालय को वहाँ के लोग शैतान का दफ्तर खाना कहते थे। उत्तर प्रदेश में अनेक अंग्रेजी स्कूल कॉलेजों के खोले जाने के बावजूद कोई खास प्रगति नहीं हुई। शिक्षा में पिछड़े रहने के कारण उत्तर भारत के सांस्कृतिक विकास में भी गत्यावरोध आया, जिसे दूर करने में समय लगा। नवीन शिक्षा पद्धति का लेखा जोखा लगाने पर इसमें कई अंतर्विरोध दिखाई पड़ते हैं। सच तो यह है कि अंग्रेजों को अपने दफ्तरों के लिए देसी बाबुओं की आवश्यकता थी, जिससे उनका व्यवसाय और प्रशासन निर्बाध चल सके।
ईसाई मिशनरी शिक्षा के माध्यम से लोगों को ईसाई बना के पुण्य लूटने के चक्कर में थे। इस देश के उत्साही व्यक्तियों की दृष्टि में भी सामान्यतः रोजी रोटी का सवाल ही प्रमुख था। साम्राज्यवादियों से यह आशा नहीं की जानी चाहिए कि वे उपनिवेशों की कल्याण कामना से कोई काम करेंगे। यह कहना कि इस शिक्षा पद्धति के कारण ही राष्ट्रीय भावना का उदय हुआ, कम भ्रांतिपूर्ण नहीं है। इस शिक्षा पद्धति के अभाव में भी राष्ट्रीय भावना का उदय होता है। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कौन सी पाश्चात्य शिक्षा प्राप्त की थी? कांग्रेस की स्थापना के पूर्व उनकी रचनाओं में देश काल की अनेक समस्याएं मुखरित हुई हैं। इस शिक्षा प्रणाली के कारण छोटा सा बुद्धिजीवी मध्य वर्ग जरूर पैदा हुआ, पर अधिकांश लोग निरक्षर रह गए। फिर भी इससे एक तरह का धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण बना जो मध्यकालीन धार्मिक रूढ़ियों से मुक्त होने के कारण तर्कसम्मत और लौकिक हो सका। और वैयक्तिक स्वतंत्रता इसकी दूसरी उल्लेखनीय देन है। आश्रम धर्मी घेरेबंदी से बाहर निकलकर व्यक्ति के अपने निर्णय को अहमियत मिली। मध्यकालीन धार्मिक कथाओं को विश्वसनीय बनाने और आधुनिक युग की समस्याओं से जोड़ने के मूल में यही प्रवृत्ति क्रियाशील थी। तो यही प्रवृत्ति क्या थी? क्रियाशील थी आधुनिक युग की समस्याओं को जोड़ने के मूल में। और इसके बाद आता है यातायात के साधन। यातायात के साधन में हम देखेंगे क्या है, तो 19वीं शताब्दी ईस्वी में दुनिया भर में यातायात के साधनों में परिवर्तन हुआ। इस देश में भी रेल, बस, स्टीमशिप आदि ने लोगों में राष्ट्रीयता और वैचारिक एकता की भावना भरने में सहायता पहुंचाई। किसी भी राष्ट्र के आर्थिक विकास पर ही यातायात का विकास निर्भर करता है। ब्रिटिश काल के पूर्व भारत का आर्थिक ढांचा स्थिर और अविकसनशील था, इसलिए हमें बैलगाड़ी से अधिक जनमत हमें बैलगाड़ी से अधिक की आवश्यकता भी नहीं थी। इंग्लैंड की औद्योगिक क्रांति के कारण वहाँ के उद्योगपतियों के सामने यह समस्या हो गई कि वे अपने उत्पाद की खपत कहाँ करें और कारखानों के लिए कच्चा माल कहाँ से ले आवे। भला उन्हें भारतवर्ष से अच्छा बाजार और कहाँ मिल सकता था। उन लोगों ने ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार से भारत में रेलवे की स्थापना और सड़क निर्माण के लिए अनुरोध किया। लॉर्ड डलहौजी जो रेल निर्माण योजना का अगुआ था, इसके मूल में निहित आर्थिक आवश्यकताओं का उल्लेख स्वयं करता है। आर्थिक लाभ के अतिरिक्त अंग्रेजों को बाहरी आक्रमणकारियों और आंतरिक विद्रोही से अपनी रक्षा करने के लिए भी गमनागमन की ओर ध्यान देना पड़ा। रेलवे और अच्छी सड़कों की सहायता से फौजों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचना सुगम हो गया। जाहिर है कि इस देश के सांस्कृतिक, आर्थिक और राजनीतिक विकास के लिए इसका आयोजन नहीं हुआ, बल्कि अंग्रेजों के अपने स्वार्थों को सिद्ध करने के लिए ही रेलवे का जाल बिछाया गया और अच्छी सड़कें निर्मित हुई। रेलों और सड़कों ने कृषि को व्यावसायिक बनाने में मदद पहुंचाई। दूरियां सिमट कर कम हो गई और विभिन्न क्षेत्रों के लोगों को एक दूसरे से अल्प समय में सुविधानुसार स्थान से दूसरे स्थान पे अन्न, वस्त्र आदि भेजने में सुविधा प्राप्त हुई। किताबों, पत्र पत्रिकाओं आदि को दूर दूर तक सरलतापूर्वक पहुंचाया जाने लगा। इस पुराने संकीर्ण विचारों को तोड़ने में सहायता मिली। अब है प्रेस और जनमत। प्रेस और जनमत देखेंगे हम, तो प्रेस और जनमत देखेंगे हम अगली क्लास में। ठीक, इस क्लास में इतना ही। तो उम्मीद करते हैं क्लास अच्छी लगी होगी। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और टेलीग्राम का लिंक कमेंट में पिन कर दिया जाएगा। टेलीग्राम से सभी लोग जुड़ जाइए ताकि दो लाइव क्लास होती है आठ बजे और दस बजे, मंडे टू सैटरडे, तो दोनों क्लासों में आप जुड़ सके क्योंकि प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। बुक रीडिंग भी इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिस भी। तो बुक रीडिंग दो दो बुक चल रही हैं, उनका लिंक भी शेयर कर दिया जाएगा। तो आप सभी जुड़ जाएं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। मिलते हैं अगली क्लास में। आप सभी को क्लास देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।